अधर्मी दुकानदार, अधर्मी ग्राहक। वह मनुष्य धन्य है जो सब व्यवहारों को सत्य के द्वारा करता है और स्वप्न में भी अपने व्यवहार में असत्य का सहारा नहीं लेता। एक बार एक अधर्मी दुकानदार के पास एक अधर्मी ग्राहक गया।
क्या भाई, यह वस्त्र क्या रुपए प्रति मीटर दोगे?
50 रुपए मीटर। तुम भी कुछ कहो।
दुकानदार और ग्राहक दोनों ही जानते थे कि यह वस्त्र 30 रुपए मीटर से अधिक नहीं है, परंतु अधर्मी कभी झूठ बोलने से नहीं डरता।
20 रुपए मीटर दो और सच सच लेने देने की बात करो।
ग्राहक और दुकानदार दोनों ही असत्य का सहारा लेकर मोल भाव करने लगे। ग्राहक की बात सुनकर दुकानदार बोला।
अच्छा, तो 5 रुपए कम कर देते हैं, 45 रुपए दो।
है तो घाटा, परंतु 23 रुपए ले लो। मैं सत्य कहता हूं, इस वस्त्र का 26 रुपए से ज्यादा कोई भी तुम्हें नहीं देगा।
चलो 5 रुपए और कम कर देते हैं, 40 रुपए मीटर दे दो। परमेश्वर की सौगंध, 36 रुपए मीटर तो मुझे पड़ा है, तुम्हें भला मनुष्य जानकर दे रहा हूं।
धर्म की सौगंध, अगर तुम्हें 28 रुपए मीटर देना है तो दो, नहीं तो मैं दूसरी दुकान पर जाता हूं। क्या तुम्हारी ही एक दुकान है?
ग्राहक धीरे धीरे आगे चला कि मुझे यह बुलाता है या नहीं। दुकानदार तिरछी नजर से ग्राहक को देख रहा था कि वह लौटता है या नहीं। जब लगा कि अब वह लौटने वाला नहीं है तो दुकानदार ने आवाज लगाई।
सुनो सुनो, इधर आओ,
क्या कहते हो, 28 रुपए पर दोगे?
ये लो, तुम्हारे लिए 32 रुपए मीटर लगा देता हूं।
नहीं, 30 रुपए मीटर देना है तो दो, वरना मैं तो चला।
दुकानदार समझा कि यह तो गया हाथ से। उसने उसे बुलाया और बैठाया।
अच्छा आओ बैठो, कितना मीटर काट दूं?
1.25 मीटर।
अजी कुछ अधिक ले लो।
अभी तो नमूने के लिए 1.25 मीटर ले जाता हूं। अब तो तुम्हारी दुकान देख ली है, फिर कभी अधिक ले लेंगे।
दुकानदार ने नापने में कुछ हेरा फेरी की। यह देख ग्राहक बोला।
भाई तुमने कपड़ा ठीक से नहीं नापा है।
तुम्हें हम पर विश्वास नहीं है? हम खानदानी व्यापारी हैं, बेईमानी नहीं करते।
अरे देखा, बड़े ईमानदार बनते हो। 50 रुपए मीटर कहकर 30 रुपए पर आए, 20 रुपए घट गए और अनेक प्रकार की सौगंधें खाई, वह अलग।
वाह जी, तुम बड़े सच्चे हो। 20 रुपए मीटर कहकर 30 रुपए तक लेने को तैयार हो और अपने आप को ईमानदार समझते हो।
दोनों आपस में एक दूसरे को बेईमान व झूठा कहकर झगड़ने लगे।
छोड़, तू तो बड़ा झूठा है। तू झूठा, तेरा बाप भी झूठा।
क्या तू नहीं है? 1.25 मीटर कपड़े के लिए कोई भला मनुष्य झगड़ा करता है? तू झूठा, तेरी 7 पीढ़ी झूठी।
ग्राहक ने व्यापारी को एक जूता दे मारा। जवाब में व्यापारी ने भी ग्राहक को गज दे मारा। ग्राहक और दुकानदार दोनों आपस में गुत्थम गुत्था हो गए। पड़ोसी दुकानदारों ने दोनों को छुड़ाया।
चल चल जा, तेरे जैसे लाखों देख रखे हैं।
चल बे, तेरे जैसे टटपूंजिए दुकानदार मैंने करोड़ों देखे।
जाओ जाओ, तुम अपनी दुकान पर बैठो और तुम अपने घर जाओ।
दोनों को अलग करने के बाद भी उनकी जुबान बंद न हुई।
ये बड़ा दुष्ट मनुष्य है,
अरे मुंह संभाल कर बोल,
नहीं तो तू क्या कर लेगा?
मैं तेरे को दिन में तारे दिखा दूंगा।
शिक्षा ये कि अधर्म और असत्य झूठ से कभी सच्चा सुख और शांति नहीं मिलती। इसलिए हमेशा धर्म और सत्य का ही आचरण करना चाहिए। बच्चों, झूठ से किसी का भी भला नहीं होता, खुद झूठ बोलने वाले का भी नहीं। झूठ से हमेशा वैर और नफरत बढ़ती है। देखो, ग्राहक और दुकानदार आपस में कैसे झगड़ने लगे।